तो हेलो दोस्तों कैसे आप सब एक बार फिर स्वागत आपका अपनी यूटूब चैनल से निठाकर ब्लोग्स में और मैं आपका दोस्तन निठाकूर आज एक बार फिर हादर हूं आपके सामझे एक नए वीडियो पर रियक्शन लेकर तो दोस्तों अभी हम इस वीडियो पर प्रेक्शन बनाने वाले हैं वह वीडियो मैंने ओपी अद्वयत यूटूब चैनल से वीडियो लिया है मेडियो का ट्याटल है ओशो वानी सिकंदर के जीवन के रोच्चा कहानी पागलो नहीं प्रमातम को पाय है ओशो वानी तो इसमें ओशो की किसी जो सत्संग की स्पी और इसमें ट्रेटल लिंक आपको मेंजाएं डिस्रिप्शन में आप जाकर और जीन वाली भी देख सकते हैं साथ ही साथ इनकी यूटूब चैनल ओपे द्राज को जुरूर चाट कीजेगा इसी के साथ दोस्तों में यूटूब तो ब्लोग को भी जूरू सब्स्क्राइब कीजेगा बेले का जिरूर दबाईएगा वीटे को लाइक किये जेगा शेयर किये जेगा अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ और कमंड करके मुझे उपता है का वीडियो कैसी लगी तो लिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं स्टार्ट मैंने सुना है कि सिकंदर उस ज जल के तलास में था, बड़ी प्रिसित कहानी है उसके संब्द, अमरत की तलास में था, कहते हैं कि दुनिया भर को जीतने के उसने जो आयोजन किये वो भी अमरत की तलास के लिए, और कहानी है कि अखीर उसने वो जखे पाली, वो उस गुफा में प्रिवेस कर गया जहां अ आनदित हो गया, जन्मों जन्मों की जीवन जीवन की आकांशा की तरपती का छना आ गया, पर ऐसे ही कोई जर्ना है भी, इसी गुफा की तलास थी, जुका ही था, कि अंजुली में भर ले, अमरत को और पी जाए, अमर हो जाए, कि एक कव्वा बैठा हुआ था, गुफा के भ भूल मत करना, सिकंदर ने कव्वे की तरफ देखा, बड़ी दुर्गती की आवस्था में था कव्वा, पहचानना मुस्कल था कि कव्वा है, पंक जड़ गये थे, पंजे गिर गये थे, आँखें अंधी हो गई थी, ऐसा जीन सिन उसने कव्वा ही नहीं देखा था, बस कं सिकंदर ने पूछा रोकने का कारण रोकने वाला तू कौन, तो हुए ने का मेरी कहानी सुन लो, मैं भी अमरत की तलास में था, और ये गुफ़ा मुझे भी मिल गई थी, और मैंने ये अमरत पी लिया, और अब मैं मर नहीं सकता, और अब मैं मरना चाहता हूँ, देखो मे पंख जर गए हैं, उड़ नहीं सकता, पैर गिर गए हैं, गल गए हैं, लेकिन मर नहीं सकता, जहां बैठा है वही बैठा है, एक दफ़र मेरी तरफ देख लो, फिर तुम्हारी मर्ची हो, तो हमरत पी लो, लेकिन अब मैं चिला रहा हूँ, चीख रहा हूँ कि मुझे जा सकता है, जी भी नहीं सकता है, क्योंकि जीने के सबों पकरन चीन हुए जा रहे हैं, और मर भी नहीं सकता है, क्योंकि यह अमरत दिक्कत हो गया है, और अब प्रात्ना एक ही कर रहा हूँ परमात्मा से, कि मुझे मार डालो, मुझे मार डालो, बस एक ही आकांशा है कि कि इसी तरह मर जाओ, अब मर नहीं सकता है, रुख जाओ, सोच लो एक दफा, फिर तुम्हारी मर जाओ, अच्छा वो जरना पीने के बादे, और चुप चाप गुफा से बाहर वापिस लोट आया, उसने अमरत पिया नहीं, तुम जोगी चाहते हो, अगर वो पूरा हो जाए, तो भी तुम मुश्किल में पढ़ोगे, अगर वो पूरा नहीं हो तो तुम मुश्किल में पढ़ते हो, तुम मरना नहीं चाहते है, अगर यह हो जाए, गुफा तुम्हें मिल जाए, और तुम अमरत पियो तो तुम मुश्किल में पढ़ोगे, क्योंकि तब तब तुम प अच्छा करते थे कि अम्रत मिल जाए, क्योंकि जब म्रत्यू है तो जीएं कैसी, ना म्रत्यू के साथ जी सकते हो, ना अम्रत के साथ जी सकते हो, ना गरीवी में जी सकते हो, ना अमीरी में जी सकते हो, ना नर्क में, ना स्वर्ग में, और फिर भी तुम अपने को बुद्ध इमान समझते हो सुफी फकीर हुआ बायजीद वो अपनी प्रात्ना में परमात्मा से कहता था मेरी प्रात्नाओं का ख्याल मत करना तू उन्हें पूरी मत करना क्योंकि मेरे पास इतनी बुद्धि मत था कहा कि मैं वही मांग लो जो सुभ है आत्मी दिलकुल बुद्धि हीन है वो जो भी मांता है अच्छा उसी के जाल में बटकता है अगर पूरा हो जाता है तो मुस्किल खड़ी हो जाती पूरा नहीं होता तो मुस्किल खड़ी होती तुम सोच के देखो अतीत में लोटो अपनी जिन्दगी को एक दफ़ा लेखा जोखा करो तुमने जो मांगा उसमें से कुछ पूरा हुआ है उससे तुम्हे सुख मिला तुमने जो मांगा उसमें से कुछ पूरा नहीं हुआ है उससे तुम्हे सुख मिला तुम दोनों हालत में दुख पा रहे हैं। जो मांगा है उससे उलज गए। जो मिला है उससे उलज गए। जो नहीं मिला है उससे उलजे हुए। बुद्धिमानी क्या है? बुद्धिमत्ता का लक्षन क्या है? बुद्धिमत्ता का लक्षन है उस सुत्र को मांग लेना, जि इसलिए धार्मिक व्यक्ति के अत्रिक्त कोई बुद्धिमान नहीं, क्योंकि सिर्फ परमात्मा को मांगने वाला ही पस्ता था नहीं, बांकि तुम जो भी मांगोगे पस्ता होगी, इसे तुम गाठ बांद के रख लो, तुम जो भी मांगोगे पस्ता होगी, सिर्फ परमात् लेकिंगे लिए तुम ऐसे कुछ मांगने दो परमात्मा कोई मांगो, असब तरे स्रृच्छ a kami ऊसल तो हम अजया समद्ध में जनकारी ले सकते हैं ए वी ज्यान report खड़े होकर about और खड़े होकर अनकिन एक परिक्रण करता है पदारत के संबद्ध में घ्यान हो जाता है लेकिन परमात्मा के संबद में कोई ग्यान बाहर से नहीं हो सकता वह इंटरनली होगा वह तो भीतर ही जाना होगा वह तो इतने भीतर जाना होगा जहां कि तुम्हारी और उसकी सीमा खो जाती है तुम उसके हिर्दे की धड़कन बन जाते हो वो तुम्हारे हिर्दे की धड़कन बन जाता है जहां इतनी एकता सद जाती है वही ग्यान है सास्तरों से ये कैसे होगा सब्दों से ये कैसे होगा ये तो प्रेम से ही हो सकता है इसलिए नानक कहते हैं बस प्रेम कुंजी है और अगर उसके नाम का प्रेम जग जाए अगर उसकी धुन तुमारे भीतर बजने लगे और तुम उसके प्रेम में पागल हो जाओ तो तुम जान सकोगे सास्तर से तुम बुद्धिमानी मत समझना कि तुम बुद्धिमानी कर रहे हो को ना समझी है वहां तुमें बहुत से तर्क और सिध्धान्त मिल जाएंगे लेकिन असली चीज चुक जाएगी तुम न तो अपने को जान सकोगे और ना परमात्मा को क्योंकि दोनों को जानने का एक ही मार अगर तुम स्वयम को जानना चाहते हो तो परमात्मा के साथ एक हो जाओ क्योंकि उसके साथ एक होने पर ही वो प्रग्याओं उपलब्ध होती है जिसको जानकारी हो सके जानना हो सके, अगर तुम परमात्मा को जानना चाहते हो तो भी उसके साथ एक हो जाओ, क्योंकि जब तुम उसके साथ हो जाओगे, तब यूँ से पहचान सकोगे, स्वाद लिये बिना कोई रास्ता नहीं, अन्य था तुम्हारे सब तरक बचकाने रहेंगे, और मुर्था पूर्ण रहेंगे ऐसा हुआ कि मुल्ला नसुद्दीन 80 साल का हो गया और तब अचानक एक दन उसे अपने बेटे को बिला के कहां बड़े बेटे कुछ इसके उम्र कोई 60 साल होगी अच्छा कि मैंने फिर से बिवाह का टेकर लिया है 80 साल की उमर में शाद देरी मां को मरे काफी महीने हो गए अच्छा और अब मैं बिना इस तरीक नहीं रह सकता हूँ बेटा थोड़ा चिंतित हुआ है क्योंकि 80 साल मैं अब साधी उसने का लेकिन किस से साधी का इरादा है कौन लड़की है नसुद्दीन ने का कि सामने पड़ोसी की लड़की लड़का हसने लगा उसने का आप भी मजाक करत है तो फर्क क्या है अरे चाचा अपनी उम्र भी तो जैको अच्छा मनस्त जितने तर्क खोस्ता परमात्मा के संबंध में वो ऐसे ही है उस टेमा आप तो नहीं 80 साल के ते आप तो आप आप यह से के हो बाहर से तो कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन ये तो याद ही नहीं आती कि मैं 80 साल का हो गया हूं अच्छा परमात्मा के संबंध में तर्क और सिध्धान्त तुम बाहर से पकड़ने की कोशिस करते हो तुम अपना इसमरण ही नहीं करते कि तुम्हें बीतर प्रिवेस होना है और तुम्हें सिध्धान्त का हिस्सा बनना है पंडित बाहर रहता है ग्यान उसके लिए सामगरी है जिसको जमाता है लेकिन खुद बाहर रहता है ग्यानी बीतर चला जाता है पंडित ज्यादा चाला आंक है ज्यादा होश्यार है बीतर नहीं पड़ता है बाहर बाहर से हिसाब रखता है लेकिन ये होश्यारी मूरता सि क्या़ीет है, क्यांकि भीतर गए बेना कुई रास्ता नहीं। ये ऐसे ही जिसे कोई प्रेम के संबंध में किताब और पढ़ ले और सोचे कि मैंने प्रेम को जान लिया कोई सुभह के संबंध में किताबों में पढ़ लिया और सोच ल GGC सुभ़वा को जान लिया, अच्छा वे और देल लिए साथ साथ धड़कते हो, फूल का साक्षा जान उसकी सुगंध और तुम्हारा जीवन अस्तित्व ओत प्रोद रशाएं, एक दूसरे में लीन हो जाता है, एक दूसरे को छूता है, आनंतित होता है, एक दूसरे के सांथ हवा में थिरकता है और नत्य करता है वो छण तो किताब से नहीं मिल सकता है और जब साधरन फूलों के सांथ एक होने का छण किताब से नहीं मिल सकता है तो परम फूल जीवन का जो परमात्मा है, उसके साथ तो कैसे, कैसे सब्द से दान्द का नाता जोड़ा जा सकता है, उससे तो नाता जोड़ना हो, तो तुम्हें बीतर प्रवेश करना पड़े, इसलिए पागल ही प्रवेश करते हैं, बुद्धिमान वंचित रह जाते हैं, क्योंकि बुद्धिमानी तुम्हारी, चाला की तुम्हारी वसूता बुद्धिमानी नहीं है, इसलिए बहुत बार ऐसा हुआ है, बहुत बार, कहना ठीक नहीं, सदा ही ऐसा हुआ है, कि पागलों ने उसे पालिया, समझदार पीछे रह गए, बगवान को, नानक कहते हैं, बस एक ही उपाय है और वो है यह जानना, नानक बड़ा आखिये आपे जाने आप, वो महान है, और वो स्वयम ही अपने को जान सकता है, तुम उसे बाहर से ना जान सकोगे जब तक कि तुम उसकी स्वयम सकता में लीन ना हो जाओ, तुम भी उसके साथ एक हो जाओ, परमात्म परमात्मा को जानना हो तो परमात्मा हुए बिना और कोई उपाय नहीं उसी गहराई में तो ही उससे जान सकोगे उसके साथ एक हो जाना पड़ेगा तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो इसमें जो ओशो है वो शुरॉत रूने की सिकंदर की लाइफ के एक इंसिजेंट्स है जिसमें वह अमर होना चाहता था पर जब उसको वह जगह मिल गई जहां पर पानी पर की अमर हो सकता था पर वहां पर उसने वह कवह देखा जो अमर था बट अमर होने के बाद भी उसका जीना बिल्कुल वेकार था क्योंकि वह अंदा हो चुका था पैर गल गे थे पंक चड़ी के थे मतलब अमर तो वह हो गया था पर उसके लावा लाइफ में और कुछ नहीं कर पाया वो मरने की दूआ कर रहा है कि मुझे मार दिया जाए यहां मर जाओं तो यहीं इसी सोच ने बाश्रू कि थी दूसरा यह कि वह कह रहे थे कि जो शास्त्र है हमारे शास्त्र है और गरंत है उनको पढ़के आप प्रमात्मा को नहीं पा सकते वह तो एक शब्द है मतलब वह आपको सीख दे देंगे आपको बुद्धी देंगे प्रमात्मा को पाने के लिए आपको भीतर ही उतरना पढ़ेग अपने अंदर . तो यह चीज जो है जो यह ओश्रू बात बता रहे हैं कि बाहर इस्वर को धुड़ने तो बहर भटने से अच्छा है कि आपने अंदर फब्धो भीतर ध्यान लगाओ इस वर खुद भा ने वीडियो में तो तो को अपना ध्यान दखेगा गुडबाई